इंकलाव, इंकलाव, आम आदमी, आम आदमी, मन्च परासीन, इस छेत्र के लोगप्रिय विधायत, छोटे भाई संजी उजाजी, इस छेत्र से, हमारी प्रत्यासी असभातिया जी, मन्च परासीन, हमारे सभी सम्मानित पदादिकारिगर, साथियों और दोस्तों, यहाँ पर काफी लंबे समय से मौझूद, इस छेत्र की जनता आप सबका, रिदे से और अबिनंदन और स्वागत करता हो, और खास तोर से चाहता हो, इसलिए, कि 2013 के अंदर पुराडी विधान सभा से, आपने संजी उजहा को अपना प्रत्यासी बना के और जिता कर वेजा था, 2015 में, दिल्ली के अंदर रिकाउज मतों से संजी उजहा को आपने जिता कर वेजा था, और 2017 में, इस वार्ड के चुना में भी आप य यकीन है, भरोसा है, आपके दम और ताकत पर यह बात कहरा हूँ, क्योंकि हम आपके दम पर चुनो लगते हैं, आम आदमी के दम पर चुनो लगते हैं, आम आदमी पार्टी के पुत्यासियों के पास पैसे नहीं है, आम आदमी पार्टी के पुत्यासी दारों नहीं बाच स करते हैं यह संजी उचाने करके दिखाया है मैं यह आप से कहना चाहता हूं जब हम लोग हमारा मजा मजाख उड़ाते थे कहते थे टोपी वाले हैं इस चुनाव में दो चार सीटे पाएंगे अर्विंद केजरिवाल जी ने जब पर्चा भरा सीला दिख्षित के खिलाफ तो एक पत्रकार में मुझे रात में भून किया बोले अभी अर्विंद केजरिवाल का केरियर नहीं बना आप लोगों केरियर बिगाल दिया उनका, आपने पंद्रास साल की मुख्य मंत्री के खिलाफ केजरिवाल जी को लड़ा दिया, उनकी जमानत जब चत हो जाएगी केरियर का केरियर आपने खराब में किया 2015 में आपने पूरे दुनिया में रेकॉर्ड कायम किया सतर में से संसच सीटें आपने जीता दिल्ली में अपनी सरकार बनाई आम आदमी की सरकार बनाई लेकिन दो साल से जो सरकार दिल्ली में चल रही है आपकी अपनी सरकार और दिंकेजरिवाल की सरकार उस सरकार के काम को जरा याद कर लेना आपकी जो सरकार दिल्ली में चल रही है एक ऐसी सरकार जिसने बिजली का दामा ठाकिया पूरे देस में सबसे सस्ती बिजली देस की राज़ानी दिल्ली में मिल रही है एक ऐसी सरकार जिसने महला क्लीनिक खोला जिसकी चर्चा अमेरिका में, फ्रांस में, जर्मनी में, दुनिया के तमाम देशों में हो रही है पहले भारत के लोग कहते थे अमेरिका से सीखो, अमेरिका से सीखो, अरे आज अमेरिका वाला कह रहा है केजरी वाल से सीखो, टोपी वालों से सीखो, आमादमी पार्टी से सीखो एक ऐसी सरकार जिसने सरकारी एस्पतालों में तवाए मुफ्त करने का काम किया एक ऐसी सरकार जिसने कहा अगर सरकारी एस्पताल में एक महीने से जादा की डेट मिलती है MRI का टेस्ट कराना हो, आपेरिषle कराना हो इस दोर न करे बड़े से बड़ी बीमारी हो जाये कैंसर हो जाये, कोई बीमारी हो जाये पाद्चलाक रूपई तक का एलाज पिल्ली की सरकार कराने का जिम्मा आपका लेती है एक ऐसी सरकार जिसने 5 flyover के निर्मार में 300 करोड रुपए बचाने का काम किया एक ऐसी सरकार जिसने एजुकेशन सिस्टम को इतना बहतर बनाया कि सरकारी स्कूलों में स्वीमिंग पुल का निर्मार हो रहा है सरकारी स्कूलों के टीचर विदेशों में ट्रेनिंग के ले जा रहे है बच्चों की पढ़ाई के लिए 10 लाख रुबे का आजुकेशन लों देने का काम किया आज प्राइवेट स्कूल से नाम कटवा कर माबाप अपने बच्चों का दाखिला सरकारी स्कूलों में करवा रहे है एक ऐसी सरकार जिसने एक बार नहीं दो बार नहीं तीन तीन बार अपना बजट पेस किया लेकिन एक भी सामान पर एक भी रुपए का टैक्स बढ़ाना तो दूर पचीस सामानों पर टैक्स घटाने का काम किया एक ऐसी सरकार जो बुज़गों का ख्याल रखती है उनका पेंसन दुगना करती है पिकलांगों का पेंसन दुगना करती है और दिल्ली में ट्रांस्पोर्ट के अंदर हमने फैसला लिया है ठाइसो रुपए में माताओं पहनों के लिए बुजुर्गों के लिए पूरे दिल्ली में बस में घूमने का पास्ट्री करने का काम हमने किया दिल्ली के अंदर जो हमारी सरकार चल रही है एक ऐसी सरकार जिसने हंदुस्तान की आजादी के बाद सबसे वड़ा मुआपजा किसानों को पचास हजार रुपए हिट्टे और मौपजा देने का काम किया और जवान की मौपट पर एक करोड रुपए की सम्मानदासी दी चले जवान चले किसान के नारे को दिल्ली में केजरी वालने और आपने मिलकर सच करने का काम किया इसलिए आप से निवेडन और बिंती करने आया हो इन कामों को याद करना जब अपना वोट देने के लिए जाना अगर आपको बच्छों की पढ़ाई याद रहेगी अगर आपको महला क्लीनिक याद रहेगा अगर आपको बिजली याद रहेगी अगर आपको पानी याद रहेगा अगर दिल्ली सरकार में जो राहते दी हैं वो अगर आपको याद रहेगे तो यस भातिया का चुनाव निसान ज़ाड़ू याद रहेगा आम आदमी पार्टी याद रहेगी अर्विन केजरिवाल याद रहेगे अगर आपको याद रहेगा कि संजी उजहाने 700 करोन रुपए के विकास काम कैसे बुरारी में किये है कैसे सडके बनाई है नालिया बनमाई है कैसे यहाँ पर एजुकेसन हब बना है फिरसे पार्क बन रहे है अगर आपको इनके काम याद रहेंगे तो जरूर आम आदमी पार्टी याद रहेगी अर्विन केजरिवाल याद रहेंगे और जब अपना वोट देने के लिए जाना तो ज़रा दस साल के MCD के भरस्ताचार को भी याद कर लेना अरे भाजबाईयों ने भी खुद बता दिया कि दस सालों में उनके बेइमान और चोर पार्सदों ने चोरी किये उनको टिकट नहीं देंगे तरह सबका सब टिकट काट लिया अब करें नए चोर का पैकेज लेके आरा है इनको टिकट देंगे को वोट दे आए पिछले चोर को नहीं दे नहीं को वोट दे दो एमसीडी के अस्पतालों की हालत आप से छुपी नहीं जाकर देख लेना MCT के स्कूलों की हालत आपसे छिपी नहीं है जाकर देख लेना MCT के पार्कों की बधाली को जराद देख लेना तोनव के काम को तराजू में तौल लेना तराजू में क्योंकि आप नए भी सो लोग तंत्र के आपकी वोट की ताकत से पिधान समा में लोग जाते हैं संसत में लोग जाते हैं पनगर निगम में लोग जाते हैं आप नाया भी से तराजू में तौल कर देखना अगर आम आदमी पार्टी के काम का पड़ला भारी हो तो केजरिवाल के साथ जाकर जारू पर वोट लगा देखना यही निवेदन और विंती आप से करने के लिए आया अगर दो साल के अंदर हमने आपके लिए काम किया है अगर दो साल के अंदर केजरिवाल जी ने आपके लिए काम किया है तो काम के नाम पर वोट दे देना क्योंकि अभी धरम का डमरू बजाने वाले आपके बीच में आएंगे नफरत पैलाने वाले आपके बीच में आएंगे भाई से भाई को लडाने वाले आपके बीच में आएंगे मंदिर मस्जित के नाम पर वोत मांगने आपके बीच में आएंगे अरे मंदिर मस्जिद गुर्दवारों ने बाट दिया भगवान को ठर्टी बाटी अंबर बाटा मत बाटो इंसान को हम नफरत की राजनीती के बुनियाद पर हिंदुस्तान को नहीं खड़ा करना चाहते हैं हम इमांधारी के रास्ते पर सच्चाई के रास्ते पर भाई को भाई से मिलाकर एकता कि बहुञा वह बुनियात पर हिंदुसतान को खड़ा करना चाहते हैं कहिं गाय के नाम पर इस्सान को माला जा sécurité है उत्तर प्रदेस में कहीं एंटी रोमियो के नाम पर बाप बेटी साथ जा रहा है उनको पकड़ के पीटा जा रहा है भाई बहन साथ में जा रहा है उनको पकड़ के पीटा जा रहा है अरे लखनव के अंदर चनपत मार्केट में पती पतनी घूमने गए उनको पकड़ के पीट दिया थाने में बैठा ये किस प्रकार का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं भाजपाई ये कैसी नफरत की दुनिया बनाना चाहते हैं भाजपाई ये देश बनाना चाहते हैं रास्तवाद की बात इनके मुझ से सोभा नहीं देती ये ऐसे रास्तवादी लोग हैं जो नवाज सरीव के बर्थने का के करते हैं यह ऐसे रास्तवादी है तो आई असाई को हिंदुस्तान की धर्ती पर बुलवा कर पाठान कोट के कातिलों की जाच कराते हैं आप इस बात के लिए इस बार तयार रहना कि जाती के नाम पर नहीं धरम के नाम पर नहीं छेत्र के नाम पर नहीं वो कहते हैं मारो काट हमोगों लोगों को बरबाद करो जिसको चाहा खात में मिला दिया जिसको चाहा आस्मान पे पहुछा दिया जिसको चाहा मिट्टी में मिला दिया इसलिए जब अपना वोट देने के लिए जाईएगा तो बहुत सोच समझ के अपने वोट का इस्तेमाल कीजेगा आज MCD भेस्टा चार काड़ा बना हुआ है MCD की साइट नगर निगम की बेफ साइट बनती है बारा सरूर रुपए में और कल मैं अख़वार में पढ़ रहा था बंदर पकलने का काम नगर निगम वालों ने किया तो जानते हो कितने में बंदर पकला एक बंदर को पकलने की कीमत अठावन हजार रुपए 58,000 रुपए में एक बंदर पकड़ रहे हैं अगर निगम वाले 12,000 की वेबसाइड बना रहे है और आपको तो रोज भुगतना पड़ता होगा हमको बताने की जरूरत नहीं है अगर आपने अपने बिल्डिंग पर दो इंटा रख लिया तो सफाई करने के लिए बहले ही करमचारी ना आता हो लेकिन निगम पारसद, निगम के करमचारी और पुलिस वाले आप से पैसा वसूली और रिश्वत करने के लिए रिश्वत वसूली करने के लिए आ जाते है हम लोगों ने दो साल आपके लिए काम किया है और मजदूरी मांगने के लिए आए है काम की मजदूरी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए बताइए हाथ उठा के बताइए मजदूरी मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए अगर अरविन केजरिवाल जी ने काम किया है अगर संजी उजाजी ने काम किया है अगर यास यास बातिया बैन ने हमारी इस शेत्र के अंदर आम आदमी पार्टी के लिए काम किया है तो काम के नाम पर वोट मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए अगर मिलना चाहिए तो हम आप से कोई रिश्वत मांगने नहीं आये है हम आपसे कोई पैसा मांगने नहीं आए है हम आपसे कोई दारू की बात करने नहीं आए है हम आपसे कोई गुंडा गर्दी नहीं करने आए है हम हाथ जोड़ के आपसे कहने के लिए आए है कि अपने बच्छों की पढ़ाई के नाम पर वोट दे देना सिक्षा के नाम पर वोट दे देना स्वास्त के नाम पर वोट दे देना पिजली के आदेदाम के नाम पर वोट दे देना पानी मुफ्त मिलता है इस नाम पर वोट दे देना नहीं तो अगर गलती आपसे हो गई MCD में गलती से अगर आम आद्मी पार्टी चुनाव हार गई अगर केजरिवाल जी कमजोर हो गए तो याद रखना ACB हमारे पास थी प्रस्टा चार से केजरिवाल जी लग रहे थे भाजपाईयों ने हमसे ACB छीन ली ACB डिपार्टमेंट छीन लिया और 1998 तक MCD के अंडर में विजली विभाग भी होता था पानी विभाग भी होता था अगर गलती से आम आद्मी पार्टी चुनाव हार गई तो यह विजली का विभाग भी हमसे चीन लेंगे पानी का विभाग भी हमसे चीन लेंगे और आधे दाम पर जो बिजली मिल रही है ये बिजली का दाम बढ़ा दिया जाएगा ये जो मुफ्त पानी मिल रहा है ये पानी मुफ्त का खतम करके इसको पानी का दाम आपसे वसूला जाएगा इसलिए इस बार हाथ में जालू लेकर दिल्ली में जालू चलाओ M.C.D. में जालू चलाओ और दिल्ली से गंदगी भगाओ ये संकल बाप को लेना दिल्ली से गंदगी को दूर करने का संकल बाप सब को लेना है आप सबका बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत-बहुत धन्यवाद और मैं फिर से एक बार निवेदन करूँगा बेहनेस भातिया जी को यहां से भारी मतों से आप लोग जिता कर भेजिए इंकलाब इंकलाब